जब मनवा घबराए राह नजर न आए, जब मनवा घबराए राह नजर न आए, प्रश्नों का पिटारा लाए ये उलझन सुलझाए, प्रश्नों का पिटारा लाए ये उलझन सुलझाए, बेमिसाल खुशियों से भर जाएँगे जनाब। Achhe Sawal Sache Jawab.
मैं नवनीता चक्रवर्ती, मैं एडवोकेट, प्रोफेशनली एडवोकेट थे। शादी को पहले हम मैक्लिकन्स कोर्ट में प्रैक्टिस करते थे, लेकिन शादी को बाद मेरा प्रैक्टिस बंद हो गया। मेरा सास कंजर्वेटिव थे, वो प्रैक्टिस करने का परमिशन नहीं दिया। तब कुछ बरस के बाद हम डिसीजन लिया कि हम प्रैक्टिस करेंगे, वो भी परमिशन दे दिया। तो हम कोर्ट में अल्प दिन गए थे, तब बाद में मेरी बीमारी पे पड़ गया, तो कैंसर में कैंसर हो गया, मेरे मेरे को ऑपरेशन हो गया, मेरा प्रैक्टिस बंद हो गया, मैं घर में रहते थे, इसलिए मेरा टेंशन आता है हर वक्त। अभी भी मेरा मेरे मैं, मैं बहुत मेंटल सफरिंग्स में है, मेरा प्रैक्टिस बंद हो गया, मेरा मैं पूरा हाउस वाइफ हो गया, मेरा जीवन में कुछ नहीं हो गया हुआ, मैं डिफीटेड हो गया। meditation में कुछ मैं, मेरे को हेल्प करेगी कि नहीं?
सबसे पहली बात तो यह है कि आप बहुत अच्छे और शुभ भाव से और शांति से ससुराल वालों को समझाने का प्रयत्न करें और कारण जानने की कोशिश करें। कहीं आप खुद तो कारणभूत नहीं है, हाँ? ये देखें, कहीं घर का काम करने में पीछे रह जाते हैं, बुजुर्ग घर में क्यों वो मना कर रहे हैं वो आपने कारण नहीं बताया है, क्योंकि बिना कोई भी कारण के तो कार्य होता ही नहीं है। तो वो जो भी एक्स वाई जेड हो वो आपको ही मालूम होगा, लेकिन उस कारण का पहले तो निवारण करें, क्योंकि आपको घर से जब बाहर प्रैक्टिस करने के लिए मना किया जाता है तो कुछ ना कुछ तो उन्हों के पीछे उन्हों का भी कारण होगा, क्योंकि आजकल पैसे की ज़रूरत तो हर जगह पर है। आप वकील की प्रैक्टिस करेगी तो वो लोगों को भी घर में थोड़ी मदद मिल जाएगी।
आप उन्हों को ये भी बता सकते हैं कि मैंने जो इतना पढ़ा है वो मेरा यूटिलाइज होगा और उसके अंदर और ही अच्छा, बहुत ही अच्छा इसके अंदर और खुशबू आएगा, मैं और आगे बढ़ सकूंगी। आप मुझे पार्ट टाइम भी प्रैक्टिस करने के लिए परमिशन दीजिए। होता यह है कि जब हमें कोई भी मना करता है ना, तो उस बात को हम ब्रेन में बहुत ही ज़्यादा डीप कॉन्शियस में ले लेते हैं। आपको तो मेरी सबसे पहली अर्ज यही है कि आप इस बात को इतना सीरियसली ना लें। हाँ, जो आप खुद बीमार पड़ गए हैं, शरीर के ऊपर भी इफेक्ट कब होती है कि जब पहले मन के ऊपर हुई है, और इसको साइकोसोमेटिक डिसीज कहेंगे। शरीर के ऊपर उसका हंड्रेड परसेंट इफेक्ट होता है और हमारा शरीर सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल है। नौकरी, प्रैक्टिस, पैसा, हाँ, वो सेकेंडरी चीज़ है। अपना शरीर स्वस्थ रहे वो सबसे पहली बात है। फिर भी अगर वो लोग आपको मना ही करते हैं तो आप दूसरा काम ये कर सकते हैं कि परिवार वाले जो आपके ससुराल वाले हैं उन्हों के ऊपर किसका होल्ड है वो ढूंढिए। कोई के तो प्रभाव में ज़रूर होंगे, किसी न किसी की बात को तो वो ज़रूर मानते ही होंगे। तो आप उनको बताइए और बहुत शुभ भावना से बताइए कि मैं ससुराल वालों की हर बात मानने को तैयार हूँ, मैं घर का काम भी करने के लिए रेडी हूँ, उनकी सब ज़रूरतें भी मैं पूर्ण करने के लिए तैयार हूँ। प्लीज़ मेरी बहुत दिल की इच्छा है और मेरे को यह प्रैक्टिस करने की परमिशन दी जाए। मैंने काफ़ी, क्योंकि आपने जो पढ़ाई के लिए अपनी एनर्जी लगाई है वो तो आपको ही पता है, हाँ? उन्हों को पता नहीं है। तो आप उसका थोड़ा विस्तार से एक्सप्लेन करें। और कोई भी बात का देखो, एक ये होता है कि किसी भी बात का निवारण एक या दो बारी की बातचीत से कभी नहीं होता है। उलझा हुआ धागा बार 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 शांति से, प्यार से और धीरज से, हाँ, ये तीन चीजें हैं, शांति, प्यार और धीरज। इन तीनों के साथ जब हम किसी भी उलझे हुए धागे को सुलझाने का प्रयत्न करते हैं तो उसका जरूर समाधान निकलता है। हाँ? और ऐसे समय पर तो फिर वेट एंड वॉच, हाँ, सबसे अच्छी बात यही है। बाकी आपकी शुभ भावना है तो ये आगे चल करके अवश्य हो जाएगा। ऐसी श्रद्धा के साथ ही आप अपने आप को हमेशा प्रेजेंट करते रहे। बाकी सबसे ज्यादा ध्यान अपने शरीर का, अपनी फिजिकल फिटनेस का अवश्य रखें। मॉर्निंग वॉक करें, गहरी श्वास ले, meditation करे, इस रीति से अपने आप को प्रफुल्लित रखें।
पैसा महत्व का नहीं है, नौकरी महत्व की नहीं है, खुशी सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज है।